हाई अवरिवन वेलकम बैक टू मैं चैनल आज के वीडियो में मैं इंडेप्थ रिव्यू करने वाली हूँ दा डर्मको के एचे बीचे फेस पीलिंग सॉल्यूशन का इसके साथ ही मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी कि पीलिंग सॉल्यूशन क्या होता है और यह कैसे वर्क करता है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले चेक करते हैं इस प्रॉड़क की पैकेजिंग और टेक्शर को तो गाइस यह है इस प्रॉड़क की आउटर और इनर पैकेजिंग आउटर पैकेजिंग की गई है एक कार्ट बोर्ड बॉक्स में जिसमें आपको प्रॉड़क से रिलेटेट सारी डीटेल्स दी गई है और इनर पैकेजिंग की गई है एक वाइट कलर की गलास बॉटल में जिसमें आपको एक ड्रॉपर भी अटेजड है जिससे आप प्रॉड़क्ट को इजिली यूज कर सकते हैं अब जानते हैं इस प्रॉड़क्ट का टेक्श्चर एंड कलर यह सीरम जेल कंसिस्टेंसी का है और ब्राइट रेड कलर का माइल्ड सॉल्यूशन है इसे आप इजिली अपने पूरे फेस पे स्प्रेड कर सकते हैं काफी माइल्ड है यह और इस पीलिंग सॉल्यूशन को आप इजिली घर पर यूज कर सकते हैं क्लीनिक्स पे जो peeling solution यूज होता है वो काफी strong acid होते हैं बट ये काफी light acid है तो ये थी इस product की outer and inner packaging texture and color अब चलते हैं इस वीडियो के next part की तरफ product के बारे में जानने से पहले ये जानते हैं कि AHA and BHA peeling solution का work क्या है ये कैसे work करता है AHA यानि की alpha hydroxy acids and BHA यानि की beta hydroxy acids इन दोनों से बना हुआ chemical peeling solution को use किया जाता है इसकिन को deeply exfoliate करने के लिए जिसे हम chemical exfoliation भी कहते हैं chemical peeling solution इसकिन को exfoliate करने के साथ साथ इसकिन की problems को भी target करता है इसी लिए इसे use करने से हमें double benefit मिलता है dead skin के skin से निकलने के बाद skin पे एक natural glow आता है और आप जो भी products apply करते हैं skin पे वो completely absorb हो जाते हैं इसी लिए chemical peels काफी better option होते हैं physical scrub से क्योंकि physical scrub में हमें face को बहुत रगड़ना पड़ता है जिससे हमारी face पे rashes and redness हो जाती है अब जानते हैं कि peeling solution का क्या मतलब होता है peeling solution इसी लिए कहते हैं क्योंकि ये हमारी skin से micro particles और dead skin cells को peel off यानी की remove कर देता है AHA skin की topmost layer पे work करता है और skin को hydrate करता है BHA skin के अंदर penetrate करके work करता है force को clean करता है and excess oil को absorb करता है अब जानते हैं इस product के बारे में तो ये product बना है 30% AHA से and 2% BHA से 30% AHA में 10% glycolic acid, 10% lactic acid, 10% mendlic acid का use किया गया है और इसके साथ ही BHA में 2% salicylic acid का use किया गया है इस solution का main work है skin की deeper layers में जाके dead skin cells को remove करना, excess oil को absorb करना और pores को clean करना skin पे dryness and irritation ना हो acid के use से इसलिए इसमें add किया गया है aloe vera and green tea ये solution dermatologically tested है इसलिए ये काफी safe and effective acid है जिसे आप घर पे अराम से use कर सकते है In short, ये peeling solution help करता है skin को exfoliate करने में acne marks, hyper pigmentation, blemishes को कम करने के लिए और skin पे एक healthy natural glow लाने के लिए ये solution हर skin type के लिए suitable है बट sensitive skin type के लोगों के लिए ये solution नहीं है अगर आपके face पे large pores है, acne marks है, blemishes है, rough texture है तो आप इस solution का use कर सकते हैं ये काफी effective solution है और ये आपको Nika and Amazon पे available है इस peeling solution के कोई side effects नहीं है और इसके साथ ही 80% consumers ने इस solution को काफी effective बताया है तो आप इसे easily घर पर try कर सकते हैं अब जानते हैं कि इसे use कैसे करना है आपको clean and dry face पे ही इस solution का use करना है week में दो बार ही इस solution का आप use कर सकते हैं इससे ज़्यादा आपको इसका use नहीं करना है और maximum 10 minutes के लिए ही आपको इस solution को रख कर छोड़ना है इस solution को आपको रात में ही use करना है दिन में नहीं करना है अगर आपकी skin peeled skin है या फिर आपकी skin पे active acne है तो आप इसका use मत करें जब आपके acne ठीक हो जाएं उसके बाद ही इसका use करें स्टार्टिंग में आपको थोड़ी जलन या फिर irritation हो सकती है बट ये normal है इन acids में थोड़ा ये effect होता है I hope ये वीडियो देखने के बाद आपको समझ आ गया होगा कि peeling solution क्या होता है और इसे कैसे use करते हैं तो चलिए अब इस वीडियो को wrap up करते हैं और मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए bye bye, take care, stay safe, stay happy and stay beautiful